मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 से कितने लोगों को सम्मानित किया जाएगा? ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। आंसर दो। एक्सप्लेनेशन। युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की घोषणा कर दी है। ये अवार्ड 9 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति भवन में भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किए जाएंगे। इस बार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड बैडमिंटन खिलाड़ी चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और रनकी रेड्डी सात्विक साई राज को प्रदान किए जाएंगे। वहीं इस बार 26 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा।
हाल ही में भारत ने किस क्षेत्र में अपने पहले शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान की शुरुआत की है? ए. अंटार्कटिका क्षेत्र, बी. अटलांटिक क्षेत्र, सी. आर्कटिक क्षेत्र, डी. प्रशांत क्षेत्र। आंसर आर्कटिक क्षेत्र। एक्सप्लेनेशन। केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू ने आर्कटिक क्षेत्र के लिए भारत के पहले शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान को हरी झंडी दिखाई। रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट आर्कटिक क्षेत्र में पहले शीतकालीन भारतीय अभियान में भाग लेगा। साल 2008 से भारत आर्कटिक में हिमाद्री नामक एक अनुसंधान केंद्र संचालित करता है, जो ज्यादातर गर्मियों अप्रैल से अक्टूबर के दौरान संचालित होता है। किसे हाल ही में भूटान के प्रतिष्ठित नेशनल ऑर्डर ऑफ मेरिट गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया? A. Poonam Khetrapal Singh, B. Mamata Banerjee, C. S Jaishankar, D. Jaya Bachchan. Answer Poonam Khetrapal Singh. Explanation. WHO दक्षिण पूर्व एशिया की क्षेत्रीय निदेशक पूनम खेत्रपाल सिंह को विशिष्ट सेवाओं के लिए भूटान के प्रतिष्ठित नेशनल ऑर्डर ऑफ मेरिट gold medal से सम्मानित किया गया है। पूनम पंजाब कैडर की सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी है। भूटान किंग जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक ने भूटान के 116वें राष्ट्रीय दिवस समारोह में उन्हें सम्मानित किया।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने डोरस्टेप सेवाओं के लिए मान सरकार तुहाडे द्वार योजना की शुरुआत की? A Rajasthan, B Punjab, C Uttar Pradesh, D Haryana. Answer Punjab. Explanation. Punjab राज्य सरकार ने डोरस्टेप सेवाओं के लिए मान सरकार तुहाडे द्वार योजना की शुरुआत की है। इस योजना के अंतर्गत प्रदेश भर में करीब 4000 ऑपरेटर्स की भर्ती की गई है। इस योजना के तहत पंजाब की जनता को 43 प्रकार की सरकारी सेवाओं का लाभ घर बैठे मिलेगा। हाल ही में किसने ऑटोनॉमस फ्लाइंग विंग टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर का उड़ान परीक्षण किया है? A DGCA, B ISRO, C DRDO, D BARC. Answer DRDO. Explanation. DRDO ने ऑटोनॉमस फ्लाइंग विंग टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर का उड़ान परीक्षण किया है। यह एक स्वदेशी हाई स्पीड फ्लाइंग विंग मानव रहित हवाई वाहन है। यह उड़ान परीक्षण कर्नाटक के चित्रदुर्ग के एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज से आयोजित किया गया था। इसके साथ ही भारत उन चुनिंदा देशों में से एक बन गया है जो फ्लाइंग विंग तकनीक में दक्ष हो गए हैं।